हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji help desk पर। दोस्तों, हरियाणा के अंदर एक नई वैकेंसी निकली है, उससे संबंधित जानकारी मैं आपको इस वीडियो के दौरान देने वाला हूं। कितनी पोस्टें हैं, कौन-कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वैकेंसी से रिलेटेड वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों, आवेदन कैसे करना है सारी जानकारी जो है मैं आपको देने वाला हूँ। तो Haryana state financial services limited के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई है। Haryana state financial services limited ये वेबसाइट है दोस्तों, W W W dot F I N H R Y dot G O V dot in. Advertisement date है पच्चीस बारह दो हज़ार बीस। ये है इसका लेटर नंबर, नोटिफिकेशन नंबर। इसमें साफ साफ मांगा गया है कि online application are invited for filling up the following post in Haryana state financial services limited on contract basis as per details mention below. तो दोस्तों, फर्स्ट मैं आप बताने वाला हूँ फाइनेंशियल सर्विस या इन्वेस्टमेंट विंग जो है उसके अंदर फर्स्ट पोस्ट है मैनेजर क्रेडिट की एक पोस्ट है। सेकंड है मैनेजर इन्वेस्टमेंट की एक पोस्ट है दोस्तों। सेकंड बैंकिंग और इंश्योरेंस सर्विस विंग के दौरान बैंकिंग या इंश्योरेंस सर्विस डिपार्टमेंट की बात करें तो फर्स्ट पोस्ट जो है वो है Divisional Manager इंश्योरेंस की एक पोस्ट है। सेकंड Senior Manager इंश्योरेंस की एक पोस्ट है। थर्ड है मैनेजर इंश्योरेंस एक पोस्ट है। नेक्स्ट है HR legal wing, deputy manager एक पोस्ट है, Office Professional एक पोस्ट है। नेक्स्ट है टेक्निकल या IT wing, information technology wing, programmer की एक पोस्ट है दोस्तों। कौन आवेदन कर सकता है? बीटेक या एमसीए या PGDCA with sixty percent marks from a recognise university या इंस्टीट्यूट की बीटेक कंप्यूटर साइंस या मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन या post graduate diploma in computer application आपके पास होना चाहिए with minimum sixty percent marks and having three year working experience, और आपको एज ए Programmer तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे असिस्टिंग स्टाफ की। असिस्टिंग स्टाफ की पोस्टें हैं सत्रह पोस्टें हैं। फर्स्ट की पो, फर्स्ट पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर्स, दस पोस्टें हैं दोस्तों Data entry operator. क्या क्वालिफिकेशन है? ग्रेजुएशन होना चाहिए, graduate with one year diploma in computer application, या ग्रेजुएट के साथ डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन होना चाहिए।
सेकंड, Receptionist या रिपोर्चर कम फ़ोन अटेंडेंट, एक पोस्ट है दोस्तों, 10th पास कैंडिडेट जो है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे है Peon की पोस्ट, चार पद है दोस्तों, चार पद, आठवीं पास आवेदक होना चाहिए। आठवीं पास अगर आप हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है Sweeper, Sweeper की एक पोस्ट है दोस्तों, आठवीं पास कैंडिडेट होना चाहिए तो ही आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है Chowkidar, Chowkidar के लिए एक पद के लिए आवेदन मांगे गए हैं, आठवीं पास होना जरूरी है। और दोस्तों आवेदन आप कैसे कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में दे रखा है। First, candidate may please apply online via email. Email जो है वो यहाँ पर दे रखा है दोस्तों, ईमेल आईडी दे रखी है आपको, डिस्क्रिप्शन में भी ईमेल आईडी जो है वो मेंशन करके दे दी जाएगी, आप वहाँ पर ऑनलाइन आवेदन इसके लिए कर सकते हो उस ईमेल आईडी पर। इस, इस ईमेल आईडी पर आपको 8 जनवरी 2021 तक, कब तक, 8 जनवरी 2021 तक आपको इस ईमेल आईडी पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। कैसे करोगे, यानी कि आप एक एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा पर अपना जो बायोडाटा है, नेम, फादर नेम, कैटेगरी जो भी है, परमानेंट एड्रेस, क्वालिफिकेशन वगैरह लिखकर नीचे साइन करके और उसके साथ अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो स्कैन करके, एट्थ का है, टेंथ का है, प्लस टू का है या ग्रेजुएशन का जो भी है वो अटैच करके स्कैन करके आप इस जीमेल आईडी पर मेल सेंड करोगे 8 जनवरी 2021 तक। उसके बाद जो नेक्स्ट फर्दर प्रोसेस होगी, फर्दर प्रोसेस होगी, आगे की नेक्स्ट जो प्रोसेस होगी उसके लिए आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा इनके द्वारा, ईमेल के द्वारा या फिर डाक के पते के द्वारा या फिर वेबसाइट पर आपको सूचना दे दी जाएगी। अभी इन्होंने कोई जानकारी नहीं दी गई है कि क्या इसके लिए इंटरव्यू होगा, रिटन टेस्ट होगा। अभी इसके लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं सिर्फ। नेक्स्ट भी इसमें देखा है number of post, remuneration, remuneration along with eligibility criteria as subject to approval of government. तो दोस्तों ये थी एक नई भर्ती, आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं ईमेल के थ्रू। और ईमेल आईडी जो है वो ये है hsfsl2019@gmail.com। और जो ऑनलाइन आवेदन आप करोगे जिस ईमेल आईडी पर, वो ईमेल आईडी जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक नई भर्ती से संबंधित जानकारी। अगर आपको इस भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you. जय हिंद।